ऐसे önce हैं तो देखो हम लीनिय और वेरीशन काईन का इस Tempe अब ऑन मिसमेंद आया वहीं हविदत हो सबसे इंपर्डेंट पार्ट है उसके कुछ मतलब अग्जांपल बताने वाला ऊंकुछ मैं मॉलिक्डी में भूर। जिन का मैं सेकुलर डिटर्मेंट रहांगा झाले मैं नेशन लेंगे हैं तोटल पाय फॉरूमेशन की यह सब की बात करूँगा चारो कैसे निकालते हैं सारे सिस्टम पक्का जो मैं आप ये लेक्चर बात करने वाला हूं मैं 100% एश्योर कर रहा हूं जितने भी मैं सिस्टम आगे पढ़ा हूं आपसे है अग्जीन साइकल बार एक्जाम में आता है उसी वह से चार एनरजी कभी-कभी और उसके जो उसके कॉंस्टेंट बेसिकली मैं बोलूम पैरामेटर थे वारेशनल पैरामेटर सीवन सीटू उनसे जो मेरा चार्ज टेंसिटी का ठीक है या फिर बॉंड ओडर निकालने का व है और हमको इक करके दिखा होगा धेंको यहां मैं स्टार्ट करता हूं अपना पहला सिस्टम के छानी दिखाता हूं और 闇सस्टम में सब कुछ निकालकर दिखाता हूं एक होता है क्या Быetically होसी स्ट्टू Again its सबसे पहले तीनों का सब चीज लिखते चलेंगे करके अगर मैं सबसे पहले तीनों का सैकुलर डिटर्मिनेंट लिखूं सैकुलर डिटर्मिनेंट ये 1,2,3 कारवन है सब में ऐसी 1,2,3 कारवन है बिल्कुल देखते चलेंगे देरे देरे पला रहा हूँ सैकुलर डिटर्मिनेंट लिखूं तो C11 तीन कारवन का सिस्टम है C12, C13, C21, C22, C23, C31, C32, C33 ये कहानी होई कि सब में ठीक है आओ मैंने देखा था है एच आई जी एच आई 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 एस वाई आई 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 सब की वैल्यू आपको बता रखिए मैं बिल्कुल वही लिखूंगा डायेक्ट मैं अलफा मैं अलफा बीटा की टर्म्स में लिख दूँगा ठीक है तो एलफा माइनस इकी टर्म्स में लिखूंगा प्र आलफा म्याशी टूडँर इस एलफा माइनस एस इस इस लिख आउँ यह सब वैल्यू आई कैसे मैं बिताता हूं देखो C11 basically क्या है मेरा H11 minus ES11 basically यही तो है H11 minus ES11 एक का दिखा रहा हूँ बाकी सब मैं directly लिखा हूँ फिर भी दुबार से revise हो जाए कुछ लोग नए देख रहा हूँ पूरा इसका determine लिख का दिखा रहा हूँ साफ कर दूँँगा H11 minus ES11 H12 minus ES12 H13 minus ES13 आगे बात समझ मैं आओ इसकी बात करते हैं H21 minus ES21 H22 minus ES22 H23 minus ES23 H31 minus ES31 H32 minus ES32 S33 minus ES33 सब की बैल्ली स्टार्ट करता हूँ हों देखो HII is always basically HII किसके इकोल बदाया था मैंने HII is equals to alpha or SII is equals to 1 Sij is equals to 0 ठीक है और Hij is equals to beta when I and J directly connected I and J directly connected ठीक है और Hij is equals to 0 when I and J are not directly connected are not directly connected बस इस बात को धियान रखना था और यही put करा मैंने HII की जगे alpha put कर दिया alpha minus ठीक है ES11 की जगे क्या put कर दिया 1 तो alpha minus E होगा H12 की जगे क्या put करना था connected है तो beta ESI S12 IJ क्या है 0 into 0 तो यह क्या बन जाएगा beta similarly H13 में क्या put कर दिया H13 is not connected तो already 0 minus E into S13 also 0 तो 0 minus E0 तो यह क्या 0 minus E0 क्या होगा E into 0 E0 होगा इसी तरी के यहाँ बात करें तो यहाँ 0 minus क्या sorry H21 is connected beta minus E into 0 तो beta बन जाएगा ठीक है किसके एकलो जाएगा beta इसकी बात करें तो H22 is alpha E into S22 is 1 तो यह alpha minus E हो जाएगा बेसे क्या हो जाएगा alpha minus E इसकी बात करें H23 is connected बिल्कुल connected है तो beta E23 E into 0 तो यहाँ से beta आजाएगा ठीक है इसकी बात करें तो मैं क्या जाएगा यह 0 minus E into 0 इसकी बात करूं तो मैं beta minus E into 0 इसकी बात करो तो alpha minus E into 1 that is alpha minus E तो देखो अब यही तो determinant में लिखा मैंने alpha minus E beta 0 beta alpha minus E beta 0 beta alpha minus E यही डारेक्ट लिख दिया याद रखेंगे इसको आगे का प्रोसीजर है सब ठीक है secular determinant लिख दिया यह secular determinant लिख दिया सब के लिए मैं और इसकी extra form में लिखूंगा भई इसको और यहाँ इसको इधर basically इसको इधर लिखना है अगर मैं इसके लिखूं जैसे इसको मैं दुबारा से इधर लिख लेता हूँ alpha minus E beta 0 थोड़ा बड़ा बड़ा लिखूंग नहीं लिखेगा बनना alpha minus E beta 0 beta alpha minus E beta 0 beta alpha minus E ठीक है इसको साफ कर लिए क्योंकि आगे मैं x की form में लिख दूँगा ठीक है आओ यहाँ लिखता हूँ मैं सब के इसके लिए भी लिखता हूँ तो सेक्लर डिटर्मिनेंट आएगा क्योंकि सेक्लर डिटर्मिनेंट में कोई चीज नहीं होगा नमबर ओफ कार्बन एटम वैसे हैं और अर्रेंग्मेंट भी वैसे है ठीक है beta 0 beta alpha minus E इसके लिखूंगा तो इसके लिए भी सेम ही आएगा alpha minus E beta 0 beta alpha minus E 0 0 beta alpha minus E सेम आएगा क्योंकि number of carbon atom में क्या नहीं है चेंज नहीं है और नाहीं carbon atom के अर्एंजमेंट में चैंज है क्या विए वैसे है ठीक है और इसके बाद क्या करता हूं beta से लिए इसके बाद क्या करूंगा बीटा से डिवाइड कर दूँगा इसके बाद बीटा से डिवाइड कर दूँगा तो यह क्या जाएगा alpha minus E upon beta 1 0 ठीक है 1 alpha minus E upon beta सोरी इधर बन और यह क्या जाएगा जीरो की जाएगे क्या जाएगा जीरो बीटा की जाएगा 1 alpha minus E upon beta यह सब इक्कोस टू जीरो है इसके बाद कर दूँगा पूट alpha minus E upon beta is equals to x alpha minus E equals to beta upon x तो यह जो determinant है यह क्या बन जाएगा एक्स one zero one x one zero one x is equals to zero बस यहीं तीनों का डिटर्मिनेंट बन जाएगा तो फाइनल यह डिटर्मिनेंट लिख दूँगा और इसके बाद मैं एनर्जी का खेल देखुआ तो यह हो गया एक्स one zero one x one zero one x ठीक है यह बात इसको करना है तो सबके लिए डिमिनेंट हो जाएगा बीसिकली सबके अंडर अंडर यहीं लिख देंगे ठीक है बारवार मैं ना लिखूं यहीं लिख देंगे एक्स one zero one x one zero one x is equals to zero ठीक है आओ एक्स one zero one x one zero one x is equals to zero सबके अंडर यहीं चीज लिख देंगे आओ इसके बात की कहानी देखते है इसके बात की कहानी क्या है अब देटर्मिनेंट को सोल्व करेंगे यह एक्स ऐसे ही ठीक है इनका मैल्टिपलिगेशन एक्स स्क्वार माइनस वन यह माइनस वन ठीक है और इसका one x x minus zero फिर जीरो अगला जीरो से मैल्टिपल है सब यहीं आएगा तो यह क्या बन जाएगा x into x square minus 1 minus 1 into x that is x x cube minus x minus x is equals तो यह क्या आजाएगा basically equals to 0 equals to 0 और यह आजाएगा x cube minus two x equals to 0 x cube sorry x इसको मा ले लिया, x square minus 2 is equals to 0, x की value 0 आगी और x की value की आगी plus minus root 2, इसके roots यह ही आएंगे, mathematical roots होते हैं, क्योंकि 1 तो 1 तो क्या हो जागा, x equals to 0, और दूसरा क्या हो जागा, x square equals to 2, यानि x equals to plus minus root 2, ठीक है, तो 3 root आगे, x equals to 0, x equals to plus minus root 2, आभी बास समझ में, याद रखना, इसक सबके अंडर ही है, सबके तीनों के नीचे यह चल रहा है, इसके बाद, मैं इसकी energy की order देखता हूं, basically, तो मुझे की बता है, alpha minus e upon beta is equals to x है, तो x की value 0 बुट करें देखो एक बार, alpha minus e, beta, सबके लिए energy, when, x equals to 0, तो alpha minus e upon beta, क्या, is equals to 0, ठीक है, क्योंकि x की value 0 है, तो alpha minus e is equals to 0, तो e की value क्या आजाएगी, alpha, एक केस में तो e की value alpha आगी, दूसरा, when, x equals to plus root 2, तो alpha minus e upon beta is equals to plus का root 2, याद रखना बिल्कुल, alpha minus e is equals to root 2 beta, तो e की value यहाँ से इधर जाएगा, यह दर आजाएगा, alpha minus root 2 beta, यहाँ रखना है, यह सब mathematical है, तीसरा, when, x is equals to minus root 2, ठीक है, alpha minus e upon beta is equals to minus k root 2, alpha minus e is equals to minus root 2 into beta, तो alpha plus root 2 beta, किस की value आजाएगी, e की, ठीक है, क्योंकि इसको इधर ले आओ, e को इधर ले जाओ, और इसको इधर, alpha plus root 2 beta, देखो, कहाँ से एक चीज, मैंने पहले भी बताई थी, अगर मैं इसमें सबसे कम energy कौन सी है, सबसे कम energy कौन सी है, तो सबसे कम energy, मैंने बताया था, जितना जादा x negative, वो सबसे कम energy, इसमें सबसे जादा x negative, तो यह ground state की energy होगी, उसके बाद, इसमें 0 और इसमें तो positive यह first excited state की energy, और यह second excited state हो, यही मेरी upper bound energy बन जाएगी, क्या बन जाएगी, अगर मैं इनको यहां तक note करो सब, क्योंकि तीनों के अंडर यही चल रहा है, तीनों के root same है, अब गर इसमें energy order लिखने है, क्या लिखने है, energy order, तो तीन energy order बने, एक, दो, तीन, यह पहला e, ground state basically, इसकी energy कितनी हो गई, क्या, alpha plus root 2 beta, और इसकी energy alpha, और इसकी alpha minus root 2 beta, यहां भी तीनों state, alpha plus root 2 beta, alpha, alpha minus root 2 beta, अब आप सोच रहोंगे, सर्फ जब सब में energy अभी तक same है, तो इसमें difference क्या है, फिर तीनों सिस्टेम अलागला क्यों बढ़ा रहे हैं, मैंने का रुख जाओ, यह अभी तक की कहानी हो गए, बहुत काम की कहानी है, बिल्कुल दियान से देखते रहेंगे, देख पोजिटिव चार से कोई नहीं, तो दो इलेक्ट्रोन पहली स्टेट में भरे जाएंगे, इसमें कितने पाइलेक्ट्रोन, दो प्लस एक free radical का 3, एक, दो, तीन, एक energy state, बिसिकली एक orbital की energy को बताएगे, तो एक में दो इलेक्ट्रोन फिल्ड होंगे, याद रखना, इसमें क पाइलेक्ट्रोन एनर्जी की बात करता हूं, तो टोटल नंबर ओफ एलेक्ट्रोन और जिस energy state में है, देखो, सबसे पहले तो आओ, इसमें और चीज़ सीख लो, यह जो state है, यह वाली state होगी, इसकी होमो, highest occupied molecular orbital, और जो इस से उपर वाली लूमो होगी, यह लूमो, lowest unoccupied molecular यह इसका होमो, highest occupied molecular seconds, यह बीक्मो, सकता है वो, इसमरी इनर्जी क्या है, ठीक है, होमो की energy क्या है, ऐसे भी question पूछे है, उसने, gate में भी पूछे है, एसा नहीं है, हर चीज से question पूछा है, इसलिए, मैं भी बोला, बहुत important है, और टोटलल पाइलेक्रो ड़जी क्तने पाइलेक्रोन है टोडल सविस इन्टू इसकी एजनल फॉर्मूला रिखों लिखूँ अ अबाइलanton इलेक्षिकीष्ट्रण फियो thrilled फ्स्ुपां इनर्जी ओफ लेक्रों दिसगमें mean semaine भी सिकरेक्ष्ष्ट तो यहां कितने पाइलेक्ट्रोन है दो और एनर्जी क्या है एलफा प्लस रूट टू बीटा तो टू एलफा प्लस टू रूट टू बीटा इस दा एनर्जी टोटल पाइलेक्ट्रोन एनर्जी इस वाले में निकालूंगा तो इसमें कितनी है इसमें तीन पाइलेक्ट्रोन ह टोटल पाइलेक्टरोन एनेरजी की बात करूँ तो इसमें कितनी आएंगी टू इन्टु एलफा प्लस रूट टू बीटा और प्लस एक लेक्टरॉन मेरा कि इसमाली में स्टेट में अल्फा में तो टू ऐलफा प्लस 2 root 2 बीटा प्लस alpha तो ये क्या बन जाएगा 3 alpha 2 root 2 बीटा आओ इस पर पाई लेक्रोन एंशी कहानी देखता हूँ total πाई लेक्रोन एंश्य ठीक है देखो कितने field लेक्रोन है 2 into alpha plus root 2 बीटा जो फ्लस 2 into alpha 2 alpha में तो 2 alpha plus 2 root 2 बीटा plus 2 alpha that is 4 alpha plus 2 root 2 beta देखो आना स्टार्ट हो गया न अंतर difference आना स्टार्ट हो गया पहली चीज जो मैंने निकाले total pi electron energy तीनों में तो तीनों में difference है सबसे ठीक है तीनों में क्या है difference है total pi electron की energy में आगी बास समझ में आओ दूसरी चीज सेखते हैं ठीक है दूसरी चीज क्या थी मेरी energy of pi electron excitation दूसरी चीज क्या है energy of pi electron excitation pi electron excitation की energy कहानी देखूँगा तो pi electron excitation की energy किसके equal होती है basically अगर बावत माग करों तो ये मेरी e lumo minus e homo सबको पतल लगी है इसलिए मैंने homo लियूमो भी identify करा है है हर एक के homo lumo सब पता है आपको किसमें क्या homo है किसमें क्या lumo है तो basically energy of pi excitation क्या होगी e lumo minus e homo तो energy of lumo minus energy of homo तेखो यहाँ electron से कोई फर्क नहीं पड़ेगा किसमें कितने electron बस lumo minus homo की energy करनी है lumo की energy alpha homo की energy alpha plus root 2 beta यह minus होगा तो यह alpha minus alpha plus root minus root 2 beta तो alpha से alpha गड़ेगा तो energy कितनी आई minus root 2 beta तो इसमें energy of pi electron excitation root 2 beta पहले बाले में दूसरे बाले case में बेसिकली दूसरे बाले case में energy of pi electron excitation तो बेसिकली lumo minus homo lumo की energy alpha minus root 2 beta homo की energy minus alpha alpha से alpha गड़ेगा इसमें minus root 2 beta ओप यह भी सेम आ गई तीसरा सुरी तीसरे में जो दूसरी energy निकालनी है क्या है energy of pi electron excitation इसमें देखते हैं इसमें lumo क्या है alpha minus root 2 beta minus homo की energy is alpha minus root 2 beta मतलब यह क्या हुआ energy of pi electron excitation सेम ही आईगी क्योंकि इनके बीच में जो इसके हर actually हर energy label की बीच का gap equal है इसलिए ठीक है इसमें अचंबे वाली बात नहीं है मतलब इसमें क्या है इसके इसके बीच का gap और इसके इसके बीच का gap दोनों के बीच का gap same है इनों में इसलिए इनकी energy of pi electron excitation क्या आती है minus 2 beta यानि similar आती है third क्या है third है basically pi bond formation की energy pi bond formation में कितनी energy लगेगी तो energy corresponds to pi bond formation या energy of pi bond formation basically correspond लेखेंगे जो पहले लिखा है pi bond formation यहाँ इस पेस थोड़ा ठीक है तो इसका formula है basically इसमें क्या होगा जो मेरी e total पहली बाली जो आई है total pi electron energy e total pi electron energy e t pi e t pi electron energy minus minus इसमें से देखो minus क्या गरना है जो भी मेरे mobile electron है mobile number of mobile electron जो electron मेरे pi electron है basically number of mobile electron into alpha into alpha basically यह बोल सकता हूँ energy of mobile electrons into alpha basically number of mobile electron into alpha देखो निकालने सीखते है क्यासे energy of pi bond formation total energy कितने है 2 alpha plus 2 root 2 beta minus number of mobile electron कितने mobile electron है 2 2 into alpha तो 2 alpha से minus 2 alpha कर जाएगा तो basically 2 root 2 beta बन जाएगी इसमें इसमें देखते है इसमें निकाल दूँ pi bond formation की energy तो मैं लिख नहीं रहा हूँ direct यह निकाल दे रहा हूँ e t pi electron की energy minus क्या mobile electron 2 alpha तो देखो इसमें mobile electron कितने है 3 total energy कितनी थी इसकी 3 alpha plus 2 root 2 beta minus 3 alpha तो यह cut गया और यहां क्या बचाएगा basically 2 root 2 beta और यहां यहां बचाऊँ मैं तो यहां basically मेरी क्या थी 4 alpha total energy plus 2 root 2 beta minus में क्या हो गया 4 into mobile electron कितने है 2 और 2 4 4 into alpha basically 4 alpha से 4 alpha किया this is 2 root 2 beta ठीक है तो यहां क्या होगी अब इसे हमारे हमारे क्या होगी तीनों में जो pi bond formation की energy है वो similar आगी वो कितनी है 2 root 2 beta देखो दो energy अभी तक तीनों में same आई है क्या energy of pi electron excitation और energy of pi bond formation फोर्थ energy हमारी जो है और सबसे काम की है वो है डी लोकेलाइजेशन energy डी लोकेलाइजेशन एनरजी तेखो डी लोकेलाइजेशन एनरजी निकान लेके लिए क्या लगाएंगे हम जो भी मेरे total energy है यह total माइनस energy of इथाइलीन मोलेक्यूल energy of इथाइलीन इथाइलीन मोलेक्यूल बेसिकली इथाइलीन मोलेक्यूल की एनरजी माइनस करेंगे उसमें से और प्लस इसको ब्रैकेट में करेंगे अगर इथाइलीन मोलेक्यूल मतलब बेसिकली दो इलेक्ट्रोन से कोई जाद है एक्स्ट्रा इलेक्ट्रोन है तो प्लस एक्स्ट्रा इलेक्ट्रोन की एलर्जी एक्स्ट्रा इलेक्ट्रोन की एनर्जी अब एक्स्ट्रा इलेक्ट्रोन की एनर्जी कैसे निकालेंगे तो सीधी सी बात है एक्स्ट्रा इलेक्ट्रोन की एनर्जी को हम क्या लिख सकते हैं कि एक्स्ट्रा इलेक्ट्रोन जितने हो उनको एलफा से मल्टिप्लाई करके लिख देना बस एक्स्ट्रा इलेक्ट्रोन जितने हो उनको एलफा से मल्टिप्लाई करके देख देना है ठीक है अगर मैं तो पहल इथायलीन मौलीक pak dell मौलीकूल के एनरजी इथायलीन में धू marching DAVID महिकर नहिंए बीटा और एक ऐलफा मायनस मिडा थो टोतल एनरजी सालीन में दोनों दू ठीας सीफटी त्री क्सी डॉलस था दोफायले क्लेम था हम दोब्यद और गें तों कितनी होगे थी टूंट ак 2 alpha plus 2 beta कोई 2 alpha plus beta तो यह सब्ट्रیکक्टर नहें ना है तो रूट प्लस 2 alpha plus 2 root 2 beta minus 2 alpha 2 Welcome리 माइस कर देडा कोई extra electron नहीं है कोई एक्स्टर एल्लफा nutrient नहीं है तो इससे यह खुलेगा क्वला रूट विटा माइनस तुल फा और माइनस तू वीटा तो इससे यह कर दिया और यह क्या बन जाएगा ? विसु 2 common ले सकते हैं, 2 beta common ले सकते हैं, root 2 minus 1, तो इसको यहां लेख सकता हूं में direct इसकी 2 beta common root 2 minus 1 आई, इसकी delocalization energy, इसकी 4th energy delocalization energy, इसकी कितनी आईगे, total energy कितनी है, देखो यहां देखो, 3 alpha plus 2 root 2 beta minus ethylene molecular energy, 2 alpha minus 2 beta, क्योंकि देखो, अगर मैं इसको 2 minus लगाऊं, 2 alpha plus 2 beta के सामने तो यह किया जाएगी, minus 2 alpha minus 2 beta, और और जिसमें जो plus करना था, इसकी के लिख्योंकि, अर्यार, कुम confuse ना हो जाएगे, ऐसा ही लिखो, minus 2 alpha plus 2 beta plus extra electron है क्योंकि, हाँ है, दो electron से extra electron भी है, एक यह रहा, इसकी, plus 1 into alpha, एक extra electron की alpha, तो 3 alpha plus 2 root 2 beta minus 2 alpha minus 2 beta, और minus alpha, तो यह 2 और एक 3 minus के alpha, 3 plus के alpha, तो इसकी 2 root 2, sorry, 2 beta minus, 2 beta common root 2 minus 1 energy, 2 beta common root 2 minus 1 energy, इसमें भी अगर मैं, डी localization energy निकाल दूटल एनरजी, 4 alpha plus 2 root 2 beta minus 2 alpha minus 2 beta, डायरेक्ट लिख लहा हूँ, और कितने extra electron है, 2, 2 की energy alpha से, 2 alpha, तो यह 4 alpha, तो इसकी भी क्या जाएगी, 2 beta root 2 minus 1, मतलब क्या, मेरी delocalization energy भी तीनों system के लिए same आ रही है, तो बेसिकली वो total energy is डिफर कर रही है अभी तक तो अगर तीनों system में से कोई सभी आए, 4th equal energy है, कहां, कहां लिखो मैं, यहीं लिख देता हूँ, 5th, sorry, 5th energy, इस वो system साफ कर रहा हूँ, देख ले न, 5th energy लिखता हूँ, 5th energy is, क्या, 5th energy है मेरी, D-localization energy per electron, क्या है, D-localization energy per electron, तो समझोंगे इसको, तो यह क्या है, D-localization energy upon number of pi electron, बस, इसको D-localization energy है, जितनी आई, 2 beta, 2 beta, root 2-1 upon, कितने pi electron है, 2, 2 से गड़ गया, तो यहां से बीटा, root 2-1, यहां से देखो, D-localization energy per electron, per pi electron basically, इसको लिख देंगे, 5th energy, D-localization energy, per electron, कितनी है, कितनी आई थी, सेम यह आई थी, 2 beta, root 2-1, पर यहां pi electron कितने है, 3, ठीक है, तो 2 by 3, beta, root 2-1, आओ, इसकी देखते है, D-localization energy, per electron, ठीक है, तो total, इसकी D-localization energy, कितनी आई थी, 2 beta, root 2-1, और pi electron कितने है, 4, तो यह क्या जाएगी, बीटा, y2, root 2-1, अब देखो, सब कुछ सेम था, अब सब ज़्यादे, D-localization, किसमे होगा, इसमें, क्योंकि इसकी D-localization energy, per electron, मतलब इसका एक electron, ज़्यादे लोग, D-localize करेगा, हर electron, ज़्यादे, D-localize करेगा, अब इसके बाद मैं देखुँँगा, इन तीनों के, cyclic system, basically, किसके लिए, is this, for this, double bond से लगा देखुँँ, and for this, आगे चलके हम देखेंगे, किसके लिए, तो D-localization energy, zero हो जाएगी, और इस system में, D-localization होता ही नहीं है, ठीक है, तो यहाँ तक आप सो, सब कुछ समझ में आओगा, पांचो energy, वेने कैसे निकाली है, ठीक है, और इसके बाद, हम देखेंगे, अपने cyclic system तीनो,